जय श्री राम, जय हनुमान जी महाराज। हनुमान जन्मोत्सव की आप सभी को शुभकामनाएँ। वीडियो में जानेंगे हनुमान जन्मोत्सव पर घर पर महिला और पुरुष कैसे पूजा करें, साथ ही कौन से नियमों का पालन करना है, उपाय जानेंगे। साथ ही आपको प्रथम बार व्रत शुरू करना चाहिए या नहीं, पूजा शुभ मुहूर्त संपूर्ण जानकारी वीडियो में आपको मिलेगी, तो अंत तक वीडियो के बने रहिए। जैसे कि हनुमान जी महाराज इस कलयुग में चमत्कारी देवता हैं। मंगलवार को हनुमान जन्मोत्सव इस वर्ष मनाया जा रहा है। अगर आप सभी इस दिन व्रत करते हैं ना, तो पूरे साल भर के मंगलवार के फलों की प्राप्ति और हनुमान जी की पूजा का आपको कहीं ना कहीं बहुत विशेष फल मिलेगा। तो सबसे पहले आपके पास जो घर पर हनुमान जी महाराज की प्रतिमा फोटो है तो वही आप सभी को लेनी है। आप सभी इस बात का ध्यान रखते हुए कार्य करें कि आप सभी को साथ में हनुमान जी के साथ श्री रामचंद्र जी की मूर्ति प्रतिमा भी लेनी है। चाहे तो वह श्री रामचरित मानस में अंकित विराजमान, अर्थात कहने का अर्थ है मूर्ति हो या उनका प्रतिरूप हो, तो वह भी जरूर से आपको रखना है। इस बात का ध्यान रखें। हनुमान जी की पूजा में श्री रामचंद्र जी का स्थान सबसे ऊपर है। उन्हीं का पूजन करने से और उन्हीं के नाम मंत्रों का स्मरण करने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। तो सबसे पहले इस दिन का रंग लाल रंग का होता है, नारंगी रंग का भी चुनाव कर सकते हैं। लाल या नारंगी रंग मंगल ग्रह से संबंध रखता है, तो उन्हीं का महिला और पुरुष सभी जन जो है धारण करें और पुरुष जन अपनी शिखा इत्यादि बांधें, मस्तक पर तिलक लगाएं। तत्पश्चात आप सभी आवश्यक रूप से जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज का स्मरण करते हुए गणेश जी महाराज को विराजमान करें, हनुमान जी की प्रतिमा फोटो विराजमान करें। सामग्री इसमें कोई विशेष नहीं है। इस दिन मोतीचूर के लड्डू या पीले लड्डू जो मेरे हनुमान जी को प्रिय हैं, साथ ही चूरमा बना सकते हैं, नहीं तो गुड़ चना केला तो मेरे हनुमान जी को प्रिय है ही, उसी का आपको चुनाव करना है। साथ के साथ आप देख पा रहे होंगे हनुमान चालीसा मैंने ले ली है, श्री रामचरितमानस जिसमें माता सीता हनुमान जी विराजमान है वह भी मैंने रख लिया है। तो ठीक इसी प्रकार से आप सभी रख लीजिएगा। अब आप सभी नया व्रत शुरू करना चाहते हैं तो जैसे पूर्णिमा यह सबसे बड़ी चैत्र पूर्णिमा मानी जाती है, तो बहुत शुभ समय है। आप पूर्णमासी का सत्यनारायण व्रत शुरू करना चाहते हैं तो जरूर से कर लीजिएगा जी, बहुत सुखद फलों की इससे प्राप्ति होगी। मंगलवार के व्रत धारण करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, भले ही पूर्णिमा का व्रत पहले से करके आ रहे हैं तो भी यह दिन चमत्कार की तरह है। दोनों व्रतों में से कोई एक सुफल व्रत आप सभी इस दिन से शुरू कर सकते हैं। ठीक है जी। आप सबसे पहले बाजार से लाई हुई चीज़ों की शुद्धि करेंगे, स्वयं पर जल के छींटे डालेंगे और हनुमान जी, गणेश जी महाराज, श्री रामचंद्र जी की विराजमान प्रतिमा फोटो सभी में जल का छिड़काव करेंगे। ऐसी मान्यता है, इससे बहुत सुखद फलों की प्राप्ति होती है स्नान का भाव करते हुए जो यह कार्य करता है। अब हम सभी आवश्यक रूप से जो है आप एक दीपक जरूर से लगा लीजिएगा ताकि आपकी पूजा पाठ संपन्न हो, परिपूर्ण हो। हनुमान जी महाराज को यह नारंगी सिंदूर अत्यधिक प्रिय होता है, आप जानते होंगे, तो उसी सिंदूर का आप चयन करें। चाहें तो इस सिंदूर को आप घी में घोल लीजिएगा या जल में घोल लीजिएगा, इच्छा आपकी है। आप सभी हनुमान जी महाराज और साथ के साथ सबसे पहले आपको गणेश जी महाराज की पूजा कर लेनी चाहिए। सबसे पहले गणेश जी महाराज की करें।
या सभी के साथ में करें। जैसे सबसे पहले गणेश जी महाराज पर तिलक इत्यादि लगाया, फिर हनुमान जी जय श्री राम कहते हुए श्री रामचंद्र जी पर इच्छा शक्ति आपकी है। इस तरह आपको सबसे पहले विशेष तौर पर जो है सिंदूर लगाना चाहिए नारंगी रंग का। चंदन का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो भी शुभ ही माना जाता है। इसके बाद अक्षत अर्थात गेहूं का भी प्रयोग कर सकते हैं, चावल का भी प्रयोग कर सकते हैं। यह जो है चीज़ें गेहूं मंगल ग्रह से जाना जाता है, शुभ होता है। लाल रंग के फूल मिल जाए तो अत्यधिक शुभ है, उनका भी आप चुनाव कर सकते हैं। सबसे पहले सभी चीज़ें गणेश जी पर विराजमान करें, उसके बाद अन्य देवी देवताओं पर। तो लाल फूल मिल जाए तो उन सभी चीज़ों का चुनाव करते हुए आप सभी शुद्ध भाव से समर्पित करें। महिला पुरुष इस व्रत को करें या नहीं, तो महिलाओं के लिए बात होती है कि हनुमान जी दादा जो है वह पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, तो आप उन्हें भाई के स्वरूप में पूजते हैं, संतान अर्थात वह माता के स्वरूप में सभी को मानते हैं, आप संतान स्वरूप में, पिता स्वरूप में हनुमान जी को पूजते हैं, तो महिला जरूर से पूजा कर सकती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है जी। यह बहुत सुखद परिणाम देने वाला होता है। इत्र जो कि मनोकामना पूर्ति में सहायक माना जाता है, तो गणेश जी महाराज, हनुमान जी महाराज और श्री रामचंद्र जी को जरूर से लगाइएगा, सुखद इसका परिणाम मिलता है और यह श्रेष्ठ उपायों में भी जाना जाता है। श्री जय श्री राम के नाम मंत्रों का उच्चारण करना ना भूलें, यह सुखद परिणाम देता है और सबसे श्रेष्ठ पूजा पाठ के जो है कार्यों को बनाने में होता है। साथ ही हनुमान जी को कैसा दीपक लगाना चाहिए, हनुमान जी महाराज को हमेशा गोल बत्ती का घी का दीपक लगाएं। घी भी मेरे हनुमान जी स्वीकार करते हैं, तेल भी स्वीकार करते हैं, तिल्ली का, सरसों का तेल भी उन्हें बहुत प्रिय है, तो हनुमान जी को कोई सा भी दीपक लगाया जा सकता है। आप सभी इस बात का ध्यान रखें कि हनुमान जी महाराज को गोल बत्ती का ही दीपक लगता है, बस यह बात जरूरी है। इस दिन मनोकामना पूर्ति के लिए हनुमान जी को जो सबसे अधिक प्रिय है वह है यज्ञोपवीत अर्थात जनेऊ। आपको जनेऊ जो है उसमें थोड़ा सा सिंदूर लगाकर या चंदन लगाकर हनुमान जी को समर्पित करनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपके पास यज्ञोपवीत है तो आप जो है आवश्यक रूप से कच्चा सूत अपने हाथ में सात बार लपेटकर जो है जनेऊ का भाव करते हुए हनुमान जी के गले में धारण करवाइएगा। मंदिर में भी यह उपाय किया जा सकता है। सुपारी हनुमान जी को प्रिय है, वह भी आप सभी आवश्यक रूप से भोग स्वरूप समर्पित करें। साथ के साथ आप सभी आवश्यक रूप से गणेश जी महाराज, श्री हनुमान जी महाराज और सभी देवी देवताओं को भोग स्वरूप जो है गुड़ चना समर्पित करें, केला समर्पित करें। इससे बहुत सुखद फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन हनुमान जी महाराज को तुलसी का पत्ता रखकर अगर भोग समर्पित किया जाता है ना, तो ऐसी मान्यता है यह बहुत श्रेष्ठ कार्य में होता है, क्योंकि हनुमान जी महाराज को तुलसी का पत्ता बहुत अधिक प्रिय होता है, उन्हें संतुष्ट करने वाला होता है। अब एक जल का लोटा भी हनुमान जी के समक्ष रखिएगा। तत्पश्चात आप सभी आवश्यक रूप से अंत में एक गोल बत्ती का घी का दीपक लगाकर या जो है आप सभी आवश्यक रूप से जो है कपूर की आरती हनुमान जी के सामने कीजिएगा, ठीक है जी। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें, राम रक्षा स्रोत का पाठ करें, 108 बार हनुमान जी के नाम मंत्रों का स्मरण कर सकते हैं। उपाय के स्वरूप में आप हनुमान जी के समक्ष विशेष तौर पर जो है जो पीपल के पत्ते होते हैं उनमें जय श्री राम जय श्री राम लिखकर हनुमान जी के मंदिर में अगर चढ़ा देते हैं ना, तो दुनिया की कोई ऐसी ताकत नहीं है जो आखिर नौकरी, विवाह, संतान, रोग इत्यादि से मुक्त ना करे। तो अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए आपको पीपल के पत्ते पर सिंदूर से जय श्री राम लिखकर आवश्यक रूप से या तो हनुमान जी के मंदिर में या घर के मंदिर में जरूर से समर्पित करवाना चाहिए। ऐसी मान्यता है, इससे मनोकामना पूर्ति के तत्काल योग बनते हैं। तो आप सभी को इस उपाय को जरूर से करना है। हनुमान जी को इस दिन पीले लड्डू, चूरमा हो, मोदक हो या जो है आप सभी आवश्यक रूप से विशेष तौर पर चूरमे का भोग, पीले तरह के कोई भी लड्डू हो, नारंगी लड्डू हो, वह भोग लगाते हैं तो शुभ माना जाता है। मनोकामना पूर्ति उपाय के स्वरूप में गुड़ चना आप बंदर को खिला सकते हैं, किसी बालक को इस दिन भोजन करवाते हैं तो यह भी बहुत शुभ और श्रेष्ठ माना जाता है। हनुमान जी के मंदिर में पान का बीड़ा भगवान को भोग लगाना, साथ के साथ उन्हें चोला चढ़वाना मनोकामना पूर्ति में सहायक उपायों के स्वरूप में जाना जाता है। तो आप इन उपायों में से कोई भी उपाय इस हनुमान जन्मोत्सव के दिन कर सकते हैं। अंत में भूल चूक हम मानवों से हो ही जाती है, तो आप सभी अंत में भूल चूक के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। पूर्णिमा व्रत की कथा सुने, हनुमान जन्मोत्सव की कथा सुने, आपको निश्चित ही सब तरह के सुख प्रदान होंगे। साथ ही यहाँ पर ग्यारह इक्कीस रुपये भी रख देते हैं और बाद में उन्हें दान दे देते हैं, तो भी यह सुखद फलों की प्राप्ति में सहायक होता है। तो इस तरह से आपको हनुमान जन्मोत्सव की पूजा करनी है और उपाय इत्यादि करने हैं। स्क्रीन में मैंने पूजा का शुभ मुहूर्त लगाया हुआ है, उसे देखकर अपनी पूजा आराधना संपन्न करें। कोई भी प्रश्न हो पूछ लीजिएगा। अभी के लिए इतना ही। जय श्री राम, जय हनुमान जी।